हेलो फ्रेंड्स मैं खुर्रम काजमी आज आपके लिए कुछ नया लेकर आया हूं यहां पे एक रेफियेटर का वर्किंग सिस्टम है फ्रॉस्फ्री रेफियेटर का वर्किंग सिस्टम यहां पे बनाया हूँ है लोगों को थोड़ा प्रॉब्लम हो रहे थी कि हम लीकेज किस तरह से चेक करें तो यहां पे एक लीक टेस्टिंग एक्विप्मेंट रखा हूँ है लोकेटर के नाम से और यह तक्रिवान सारे ही रेफियेटर को चेक करता है लीक टेस्टिंग में इसकी लिमिट्स यह हैं कि अगर एक कंड भी एक जर्रा भी लीक कर रहा है तो यह उसको डिटेक कर लेता है पूरे साल में अगर एक ग्राम भी लीक होने वाला है तो ये लीक डिटेक्टर उसको डिटे कर लेता है ऐसे लीक डिटेक्टर्स इंटरनेट पे बहुत से अवेलेबल हैं आप वहाँ जाके देख सकते हैं, पर्चेस कर सकते हैं लीकेज जो है वह हमारे प्रॉफिट में बहुत जादा सेन लगाता है बहुत जादा हमको नुकसान पहुचाता है हम अच्छे से रेफ्रेटर को बढ़िया सेफ लशिंग करके अच्छे से बना के आते हैं, गैस चार्ज करके आते हैं और एक प्रॉपर जॉइंट ना होने की वजह से, सही तरीकर से जॉइंट ना होने की वजह से रेफ्रेजरेंट लीक कर जाता है तो दुबारा से पूरा प्रॉसेस हमको करना पड़ता है और बहुत बार अगर सक्षन साइट पर लीकेज होता है तो हमारा refrigerator, हमारा system जो है चाहे वो suction line के आसपास का leakage हो या cooling coil के आसपास का leakage हो तो यहां से अगर suction line की आसपास होगा तो air खीच लेगा उसके भी lymphature होता है और cooling coil के आसपास leakage होगा तो वहां से भी यह पानी खीच लेता है जब ये पानी हमारे compressor के oil में mix हो जाएगा तो फिर इसको निकाल पाना बहुत मुश्किल होता है तो आईए देखते हैं किस तरह से हमारा ये lead detector वर्क करता है पहले हम इसको यहां से प्रेस करके on करेंगे long deep आएगी और अभी ये atmosphere में मौझूद refrigerant को sense कर रहा है ये इसका sensor है और फिलहाल अभी ये sense कर रहा है कि यहां atmosphere में कितना refrigerant मौझूद है कुछ तमय लेगा ये sensing करने में करीब करीब अधा minute एक minute के असपास ये sense करेगा sense करने के बाद यहां पर मौझूद refrigerant की quantity को ये judge कर लेगा फिर जब हम leak testing के लिए इसको joints के पास ले जाएंगे तो अगर एक cord भी leak कर रहा है तो ये उसको detect कर लेगा जहां तक joints की बात है हम लोग यहां पर brazing करते हैं और brazing के लिए हम लोग को brazing material torch यूज करते हैं इस pipe की गर्मी से हम उस brazing material को melt कराते हैं बहुत बार देखा है कि लोग brazing material को melt कराके pipe पे टपका देते हैं फिर गरम करके उसको फैलाते हैं ऐसा joint हमेशा परिशानी पैदा करता रहेगा जब कभी भी आपने इस pipe को गर्म किया इसकी गर्मी से अगर हमारा rod melt होगा तो capillary action से इन दोनों pipe के बीच में जाके bond बनाएगा और वही brazing कहलाती है ये brazing नहीं है कि हमने उपर से इसको melt कराके rod को टपका दिया और बाद में इसको torch से फैला दिया तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि ये हमारा tester leak detector तयार है green light जल रही है और beep आ रही है इसमें continuously beep आ रही है minute leakage भी होगा तो ये check कर लेगा हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि क्या ये leak कर तो नहीं रहा है बहुत minute leakage है आपको यहाँ पर दिख रहा है बहुत minute leakage है तो ये उसको detect कर रहा है जिन points पर leakage नहीं है क्योंकि अभी यहाँ से leak की हुई है इसलिए इसको detect कर रहा है हमें इसको बंद कर देते हैं देखे बंद करते ही तो टाइट कर देएंगे इसके अंदर rubber दिया हुआ है इस तरह से हम लोग सारे joints पर इसको check कर सकते हैं cylinders भी अगर कोई leak कर रहे हैं तो उसको भी यह properly detect कर लेता है जहां जहां भी joints हैं वहाँ पर हम इसको check कर सकते हैं freezer में भी जहां पर joints हैं वहाँ पर हम इसको देख सकते हैं अगर जरा सा भी leakage होगा तो यह उसको indicate करेगा यह sensor है इसका हलका सा heat होता है यह sensor इस तरह से हम continuously leak detect कर सकते हैं माइनूट से माइनूट लीकेश को भी यह information देके आपको बता देगा नेट पर यह उनतिस सो तीन हजार साड़े तीन हजार चार हजार in rates में available है यह देखिए यहां पर यह leakage दिखाने लगा तो leakage को अगर हम लोग के care कर लेंगे तो हमारे business के losses आसानी से cover की जा सकते हैं यहां पर यह लीक डिटेक्टर है वलकाउन कंपनी का इससे हम बहुत तरह के leakages चेक कर सकते हैं तो यहां पर एक जिसलिंडर है हम लोग दिखेंगे कि अगर ज़रा सभी leakage होगा तो यह उसको detect करेगा एक particle भी लीक कर रहा है तो इसको यह detect कर लेता है यहां पर इसने यह detect कर लिया तो यह leak detector भी हम लोग use कर सकते हैं तो यहां पर हम लोग leak detector की मदद से जो भी काम किया है उसका leakage चेक करेंगे प्रपर वे में काम कर रहा है यह कहीं पर भी को leakage नहीं है